हेलो दोस्तों, मैं हूं kamal और स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel ncert with kamal में। और आज के वीडियो के अंदर हम लोग सीखने वाले हैं प्रच्छन्न बेरोजगारी क्या है। जी हाँ, प्रच्छन्न बेरोजगारी किसे कहते हैं वो आज हम इस वीडियो के अंदर सीखने वाले हैं। तो सबसे पहले हम लोग आते हैं डेफिनेशन पे, उसके बाद इसके बारे में हम बात करते हैं कि प्रच्छन्न बेरोजगारी का मतलब क्या है। देखो, प्रच्छन्न बेरोजगारी क्या होती है। प्रच्छन्न बेरोजगारी एक ऐसी बेरोजगारी है जिसमें कोई आदमी काम तो करता है, यानी काम करता हुआ नजर आएगा, लेकिन उसकी जो कमाई होगी, उसकी जो कमाई होगी वो क्या होगी, शून्य के बराबर होगी। यानी आपको काम करता हुआ व्यक्ति नजर आएगा लेकिन उसकी कमाई क्या होगी, शून्य होगी, यानी कि उसकी कोई कमाई नहीं होगी। इस प्रकार की बेरोजगारी को क्या बोलते हैं, प्रच्छन्न बेरोजगारी। एक उदाहरण है, जिस तरीके से उदाहरण में और आपको समझा देता हूं। जैसे एक गांव में एक परिवार के पांच लोग क्या कर रहे हैं, पांच लोग खेती कर रहे हैं। एक खेत है, एक कृषि है, और उस पूरे परिवार के जो लोग हैं वो सभी लोग क्या कर रहे हैं, खेती कर रहे हैं। और मान के चलो उसमें दस टन उत्पादन हो गया, कितना हो गया, दस टन हो गया। अब मान के चलो इस काम को तीन लोग भी तो कर सकते थे, कितने कर सकते थे, तीन लोग, फिर भी कितना उत्पादन होता, दस टन होता। दो लोग करते हैं फिर भी कितना उत्पादन होता, दस टन ही होता। और एक इंसान करता, एक व्यक्ति यानी कि एक ही करता तो भी कितना होता, दस टन ही होता। तो कहने का मतलब यह है कि इस काम को तो एक इंसान भी तो कर सकता था, एक इंसान करता तो भी उतनी कमाई होती, और चार पांच लोग कर रहे हैं तब भी उतनी कमाई हो रही। तो कहने का मतलब यह है कि इसमें चार लोग फालतू के लगे हुए हैं, ठीक है, चार लोग इसमें बिल्कुल फालतू के हैं जिनकी कमाई बिल्कुल ना के बराबर है। तो कहने के मात्र के लिए वो क्या है, सिर्फ काम कर रहे हैं, उत्पादन में तो उनकी वजह से कोई योगदान हो नहीं रहा। तो इस प्रकार की जो बेरोजगारी होती है उसी को क्या बोलते हैं, प्रच्छन्न बेरोजगारी बोलते हैं, जिसमें लोग काम करते हुए नजर आते हैं लेकिन उनकी कमाई ना के बराबर होती है। ठीक है, तो आपकी डेफिनेशन यही है, प्रच्छन्न बेरोजगारी एक ऐसी बेरोजगारी है जिसमें कोई आदमी काम तो करता है परंतु उसकी कमाई शून्य के बराबर होती है। अर्थात व्यक्ति काम तो करता है लेकिन असल में वे क्या होते हैं, बेरोजगार होते हैं, सिर्फ काम करते हुए नजर आते हैं, कमाई ना के बराबर होती है। उदाहरण मैंने आपको दे ही दिया। तो I hope आप लोग को ये छोटा सा वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये छोटा सा वीडियो पसंद आ गया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।